क्लास वेलकमिन बैला जीब याकाश निगम और आज की क्लास में हम लोग जो डिस्कुशन करने वाले हैं that is about तो टोटल आप सब अवेर होंगे कितने सेंस और नोज तंग और इसके नहीं तो इसके नहीं चीज आपको याद रखने होगी अगर ही यूमन आई के बारे में बात की जाया तो ही यूमन आई के लिए यह आपको क्या याद रखना है एक लोग में होती हैं उनको क्या बोलते हैं ऑप्टिक लोग बोलते हैं या ऑप्टिक सौकेट बोलते हैं धेन नर्स जो और आई की बात की जाया तो जो यूमन आई है ये एक वन आफ ता most delicate organs of the body है और यूँ कहें कि सबसे ज़्यादा delicate sense organ है आपकी body का थिक बहुत complex topic है ये लेकिन आपको बहले easily समझ में आ जाएगा अगर आप 5 minute वीडियो को डंग से देखते हैं तो तो आप्टिक नर्स वो नर्स हैं जो कहां से अराइज हो रही हैं? human eye से तो human eye के थूँ जो भी information का transfer होता है that is due to the optic nerve अब अगर बात की जाए human eye के structure की तो जो आपका human eye होती है ये तीन membrane contain करती है आपको ये तीन membrane याद रखनी होगी सबसे बाहर की membrane होती है sclera, दूसरी membrane होती है coroid और सबसे अंदर क्या होता है? retina, छिक, sclera, coroid और retina sclera वो membrane है जो आगे की ओर चलके क्या बनाएगी? cornea बनाएगी, तो पहले cornea क्या होता है? ये समझने के लिए आप एक जनरल अगर इस तरह से देखें हम लोग, आपने ये आई देख रखी है इस तरीके से, तो human eye का ये जो reason होता है, ये वाला white color का जो भी reason होता है, ये जो color reason आपका कहलाता है, iris और ये जो बीच का gap होता है, this is said to be pupil, pupil वो amount, pupil वो structure है, जो आपकी आँख के अंदर light की entry के amount को regulate करता है, ठीक, वो कैसे करता है, अभी हम लोग देखेंगे, light और dark adaptation में, तो ये हो गया white color cornea, बीच में dark ocean iris और iris के बीच का gap होता है, pupil, तो अगर इस structure में देखें, तो जो sclera, that is the outermost membrane, ये आगे की ओर जलके क्या बनाती है, cornea, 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 जो आ रही है, ये आगे की ओर क्या बनाता है, iris बनाता है, और iris क्या होता है, iris usually black color का होता है, बड़ इसका color vary कर सकता है, और ये black color क्यों होता है, due to the pigment, named as melanin, और melanin basically कौन सा color provide करता है black, तो जिसमें जतना जदा melanin होगा, उसकी eyes में iris का color कहता होगा, black होगा, उससे कम होगा तो blueish हो गया, और कम होगा तो greenish हो गया, और कम होगा तो brown हो गया, तो इस तरीके से eyes का color जो होता है, वो vary करता है, अब iris के बीच का एक जो gap है, जहाँ पर iris नहीं है, ये वाला gap क कहलाता है, ये gap कहलाता है, pupil, क्या कहलाता है, pupil कहलाता है, then, ये उपर की और जो structure हैं, इन काँ बोलते हैं, suspensory ligament, suspensory ligament और suspensory ligament से आप देख पा रहे हैं कि कुछ muscles rise हुई हैं ये वाली इन muscles को हम बोलते हैं ciliary muscles कौन से muscles हैं ये? ciliary muscles और ciliary muscles क्या करती है जो बीच में structure है that is lens इसको hold करके रखती है proper position में अब ये lens के just पीछे अगर हम देखें तो retina के उपर एक structure एक spot पाया जा रहा है इस spot को बोलते हैं हम yellow spot या फिर इसी का एक और नाम है macula lutea या इसी को और एक नाम से बोला जाता है that is fovea centralis तीनो नाम कोई भी आपके book वे mention हो सकता है yellow spot macula lutea, lutea का मतलब ही होता है yellow that's why yellow spot macula lutea भी बोलते हैं fovea centralis भी बोलते हैं अब यह जो spot है यहीं पर कौन से image form होगी अगर हम बात करें colored image basically जो होती है इसका formation या normal image का formation अगर हम बोलें image का जो formation होता है वो आपके yellow spot के उपर होता है क्यों? क्योंकि yellow spot के उपर cells पाय जाती है that cells are referred as cone cells बागे पूरे retina के उपर cells होती है but yellow spots basically rich होता है कौन से cell में? cone cells में cone cell एक pigment contain करती है वो pigment क्या कहलाता है that pigment is iodopson और यहीं पर एक दूसरे cell पाय जाती है जिन cells को क्या बोलते हैं? rod cells और rod cell एक pigment contain करती है rodopson cone cell color के लिए responsible है कौन सा pigment है? iodopson rod cell black and white vision के लिए responsible है कौन सा pigment है? iodopson और यहीं पास में एक spot है this spot is said to be blind spot और blind spot वो reason है जहां से nerve and blood supply होती है आपकी eyes को और यह वो reason है no image formation reason जहां पर कोई भी image form नहीं होती वो reason क्या कहलाता है? blind spot अब एक last चीज आपका eye जो होता है वो दो पार्ट में divider होता है एक पार्ट lens के आगे एक पार्ट lens के पीछे lens के आगे का जो पार्ट होगा that is said to be aqueous chamber कौन सा chamber है यह? aqueous chamber और aqueous chamber filled होता है एक fluid से this fluid को हम क्या बोलते हैं? aqueous humor और पीछे का जो chamber है यह वाला इसको बोलते हैं हम vitreous chamber और vitreous chamber में एक fluid भरा होगा that is said to be vitreous humor बस आपको eye के बारे में इससे ज़्यादा कोई और चीज जानने की ज़रूरत नहीं है एक structure जो cornea के उपा इस तरीके से एक image एक membrane पाई जा रही है इस membrane से आप सब aware है it is said to be conjunct tyva और conjunct tyva में होने वाला infection क्या कहलाता है conjunctivitis कहलाता है यह हो जाते हैं आपकी eye legs upper eye lid lower eye lid दो eye lid होते हैं यह क्या हो जाते हैं आपके eye lid eye lid में upper होती है और lower होती है आप देखेंगे तो आपकी upper eye lid movable है और lower eye lid जो है वो movable नहीं है बट आपका upper job fix है lower job movable है तो यह differences याद रखने चाहिए हैं आपको eye lid दो है upper and lower जिसमें lower eye lid fix होती है बट अपर movable होती है लेकिन जो भी दो है upper and lower सबसे बाहर के और क्या आ रहा है आपका अगर बात किये जाए isclera दूसरी membrane जो आगे के और iris बना रही है यह है coreide और सबसे last में हो जाएगा आपको retina इस से arise होंगी ciliary suspensy ligament suspensy ligament से ciliary muscles यह hold करके रखेंगी lens को एक position में पीछे के और एक spot है जिसको बोलता है yellow spot yellow spot image formation होती है क्योंकि yellow spot जो होता है rich होता है कौन से cells में कौन cells में और कौन cells एक pigment content करती है इसकी एक simple से trick है जो next वीडियो में हम discuss करेंगे कि कौन cell को कैसे याद रखना है rot cell को कैसे याद रखना है कौन से cell कब active होती है कौन से cell कौन सा pigment content करती है तो human eye basically is a sense organ optic lobe में होता है optic nerve responsible है इसके transmission और nerve impulses के लिए human eye में sclera है coroid और retina है sclera ने बनाया cornea coroid ने बनाया iris iris का color है due to melanin iris के बीचा gap है pupil और ये pupil ही regulate करता है the amount of entry of light in our eyes इसके पीछे आएगा lens और lens कौन सा होता है convex lens होता है lens के पीछे retina के ऊपर एक spot होता है that is yellow spot और दूसरा spot होता है आपका blind spot तो blind spot is the reason of no eye image formation yellow spot is the reason of maximum image formation lens के आगे का chamber request chamber lens के पीछे का chamber witness chamber उमीद कर रहे हैं कि आपको पूरा eye ये एक बार में समझ में आ गया होगा still इसका जो दूसरा वीडियो इसके बाद upload होगा वो बिल्कुल देखें ताकि आपको rod cell और console से recorded trick तुरं से आज हो जाए और आपको रटना नहीं पड़े दोबारा तो अगर channel अच्छा लग रहा हो तो like करें